आज हमारे साथ हैं ब्रह्मदेव यादव जी। ये बिहार के जमुई से हैं, सूरत में ही जॉब करते हैं। हमने इनको 27 दिन ट्रीटमेंट दिया है। इनको पिछले 5 साल से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम थी। इन्होंने बहुत सारी जगहों पर अपना इलाज करवाया है, वो भी आपको बताएंगे। इनके जो सिम्टम्स होते थे कि खाने के बाद पेट इनका फूल जाता था और टाइट हो जाता था, ठीक। इनको भूख नहीं लगती थी, कॉन्स्टिपेशन इनको बहुत ज़्यादा था, पेट कभी साफ नहीं होता था और डकार बहुत ज़्यादा आती थी इनको। नाभि इनकी खिसकी हुई थी और इनका पेट भी टाइट था, यानी कि नले भी इनको पड़े हुए थे, ठीक है। तो आपने कहाँ कहाँ पे इसका इलाज कराया है वो बताइए सबसे पहले।
हमने सबसे पहले अपना देवघर में इलाज कराए थे। उसके बाद वहाँ पे 2-3 महीना दवाई खाए थे तो कुछ कोई फ़र्क नहीं पड़ा वहाँ से।
हम्म हम्म
तो उसके बाद हमने पटना चले गए।
हम्म
पटना में बड़ा हॉस्पिटल PMCH है पटना में, उसमें दिखवाए थे तो उसमें भी कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
हम्म
2-3 महीना उसमें भी दवाई खाए।
हम्म।
तो उसके बाद हम सोचे चलें दूसरे जगह, रांची में बोलता सब अच्छा डॉक्टर है, तो रांची में गए। रांची में दिखवाए थे मेडिका, उसमें भी 2 महीना दवाई खाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसके बाद में सूरत आ गए। सूरत में आयुष हॉस्पिटल है सारा दरवाज़ा के पास।
सीड्स हॉस्पिटल, सीड्स में करवाया?
हाँ, नहीं, ये आयुष में।
आयुष, अच्छा आयुष में करवाया।
हाँ, ये आयुष में करवाए थे।
हम्म
उसमें बोला सर इंडोस्कोपी करवाना पड़ेगा।
हम्म
तो इंडोस्कोपी करवाएं तो बोला हल्का सूजन है स्टमक, वो सही हो जाएगा, दवाई ले लो।
हम्म
उसके बाद 2 महीने के बाद फिर बोला फिर चेक करने होगा, फिर से इंडोस्कोपी करना पड़ेगा। तो फिर करवा लिए इंडोस्कोपी और फिर दवाई दिया तो बोला H pylori bacteria है इसमें।
हम्म। अच्छा।
तो H pylori bacteria का बोला 6 महीना दवाई खाना पड़ता है।
हम्म
तो खाली पेट डेली गैस का टेबलेट खाते थे। तो हल्का रिलीफ मिला मेरे को, जब गैस का टेबलेट खाते थे डेली तो हल्का रिलीफ मिला उसमें।
हम्म हम्म हम्म
तो बोले मन में अब ठीक हो गए धीरे धीरे। तो फिर वही हाल, मतलब दवाई खाने छोड़ दिए तो फिर नींद नहीं आने लगा रात को।
हम्म
इधर करवट उधर करवट लेते लेते सुबह हो जाता था और सुबह में भूख लगता ही नहीं था।
हम्म।
जब लेटरिन करने जाते थे तो हल्का सा होता था, वो भी फटा फटा थोड़ा सा।
अच्छा। हम्म
और 2-3 बजे भूख लगता था। घर वाले सब बोलते थे खा लो खा लो, हम सोचे हम सबके ऊपर गुस्सा हो जाते थे, बोले भूख ही नहीं लगा तो क्या खाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
2-3 बजे हल्का फिर खाएं, फिर शाम को 2-3 रोटी खाते थे। उसके बाद सुबह में फिर वही हाल, लेटरिन नहीं हुआ, फिर मन उदास, पेट पे लगा हुआ रहता था दिन भर।
हम्म
उसके बाद फिर सूरत आए, फिर बोला सर कोलोनोस्कोपी करवाओ एक बार, हो सकता है बड़ी आंत में कुछ होगा प्रॉब्लम।
हम्म
हम सोचे चलो ठीक है करवा लेते हैं। फिर कोलोनोस्कोपी जब करवाए तो बोला बड़ी आंत में सूजन है हल्का और कोई दिक्कत नहीं है, इसका दवाई खाओ।
हम्म
तो उसका दवाई भी 2-3 महीना खाए तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
हम्म
तब मैंने आपका वीडियो देखे गूगल से, तो मैं कॉल किया आपके पास, तो आप बोले ऐसे ऐसे आओ यहाँ पे ठीक होता है।
हम्म
तो यहाँ पे भी मेरे को विश्वास नहीं होता था कि neurotherapy से इतना अच्छा रिजल्ट मिलता है।
हम्म
तो सोचे चलो इतना पैसा बर्बाद किए तो यहाँ भी देख लेते हैं, अभी बहुत लंबा ज़िंदगी में तो 20-21 साल हुआ, तो हम भी सोचे यहाँ पे चलो देख लेते हैं।
हम्म
और तो पैसा वैसा जुगाड़ करके एक बार एक दिन आए, फिर वापस चले गए। तो फिर बोले छुट्टी होंगे तो आएंगे, तो फिर दिवाली में छुट्टी मिला। उसी टाइम से आज 27 दिन ट्रीटमेंट लेने में हो गया। तो बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। 27 दिन में मेरे को लगता है 70 से 80% ठीक हो चुका हूँ। अब लेटरिन भी खुल के होता है और पेट तो थोड़ा सा भी नहीं फूलता है। म्यूकस आता है हल्का हल्का, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है, सब ठीक है। नींद भी आने लगा और 2 किलो वजन भी बढ़े।
2 किलो वजन भी। भूख आपको लग रहा है?
भूख बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन उतना नहीं खाते हैं। आप बोले अभी थोड़ा कम कम खाने के लिए, तो कम खाते हैं, लेकिन भूख अभी बहुत ज़्यादा लगा।
पेट साफ हो रहा है, नाभि भी अभी सेट रह रही है ना, पेट भी नरम हो गया है।
ये हाँ, ना भी सही है। हाँ, पेट तो नरम हो गया बहुत।
तो इनको इतनी सारी समस्याएं थी, अभी भी जब ये कह रहे हैं कि 70-80% ठीक हुआ है, तो 10-20% जो भी बचा है अभी इनको 7-8 दिन 10 दिन ट्रीटमेंट देंगे और उसके बाद जो डाइट इनको बताया जाएगा, योगा बताया जाएगा और हम neurotherapy के भी कुछ पॉइंट्स इनको बताएंगे कि भैया ये चीज़ थोड़ा बहुत कर लेना जब भी मौका मिलेगा, रोज़ नहीं कर पाओगे तो एक दिन 2 दिन छोड़ के एक दिन आप ये कर लेना, तो धीरे धीरे क्या है कि रूटीन लाइफ आपकी मिल जाएगी, यानी पुरानी वाली ज़िंदगी इनको मिल जाएगी। ठीक है, तो ये देखिए भुगतना तो पड़ेगा, आपको समय का भोग देना पड़ेगा, पैसा भी लगेगा, सब कुछ करना पड़ेगा, लेकिन पॉजिटिव आपको रहना पड़ेगा। जैसे ये आए थे, एक दिन आया, उसके बाद में ट्रीटमेंट लिया तो समझ में नहीं आया, वो तो भाग गया। ऐसा होता है कि ये क्या हो रहा है, हाथ पैर दबा रहे हैं, हाथ पैर दबाने से हमारे आंतों की सूजन कैसे ठीक होगी, कॉन्स्टिपेशन कैसे सही होगा, ठीक है, नाभि कैसे सेट होगा, तो वो सारी चीज़ें आपके दिमाग में चलती हैं। बट मैं कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूँ कि वही एक पद्धति है जिससे आपका IBS 100% ठीक हो सकता है। और तो मुझे नहीं लगता है, क्योंकि मैंने भी सेल्फ एक्सपीरियंस लिया हुआ है, सब कुछ करा चुका था, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, एलोपैथी, एक्यूप्रेशर, सब कुछ कराने के बाद जब neurotherapy कराई तभी हमें रिजल्ट मिला। उसके बाद ही हमने डिप्लोमा किया। अब हम ऊपर वाले की कृपा से बहुत अच्छा रिजल्ट दूसरों को दे पा रहे हैं और ख़ुद तो भोगे हैं। तो हमें उसमें क्या होता है कि पेशेंट को पहचानना, उसके सिम्टम्स को पहचान पाना, वो मेरे लिए इजी हो जाता है, और फार्मूला यूज कर पाना, उसके लिए मतलब सही ट्रीटमेंट दे पाना, वो बहुत इजी हो जाता है। इसके लिए शायद रिजल्ट बहुत ज़्यादा हमारे पास लोगों को मिलता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो रही थी इनके साथ, और आपके साथ भी इस तरह की अगर प्रॉब्लम्स हो रही है तो बिल्कुल घबराना नहीं है, समय निकालना है, आके इलाज कराना है, आपका भी IBS ठीक हो सकता है। हाँ, किसी की समस्या ज़्यादा है, किसी की कम है, उसी तरह से किसी को जल्दी ठीक हो जाता है, किसी को टाइम लगता है। ठीक, किसी को 1 महीने में भी ठीक हो जाता है, किसी को 25 दिन भी लगता है, किसी को 2 महीने भी लग जाते हैं। ठीक, लेकिन घबराना नहीं है, पॉजिटिव रहना है, 100% आपका IBS ठीक हो सकता है। ठीक है दोस्त, दूसरी बात, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ठीक है दोस्त, धन्यवाद।